Move the dot to 0.05 on the number line. तो हमें इस ग्रीन डॉट को इस number line पे 0.05 या 5 हंड्रेड्स तक मूव करना है। और अगर हम अपनी इस number line को देखें तो ये number line ज़ीरो से शुरू होती है और 0.1 तक जाती है। ये जो number line का पार्ट हमें दे रखा है, ये ज़ीरो से 0.1 को दिखाता है। तो 0.1 ये रिप्रेजेंट करता है वन टेंथ या फिर टेन हंड्रेड्स को। टेन हंड्रेड दरअसल में वन टेंथ के ही बराबर होता है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि फाइव हंड्रेड्स ज़ीरो और टेन हंड्रेड्स के ठीक बीचों बीच आना चाहिए। तो मैं इस ग्रीन डॉट को इस number line के ठीक बीचों बीच में रख दूंगी। यहाँ पर ये पॉइंट जो कि ज़ीरो और ज़ीरो पॉइंट वन के ठीक बीच वाला मार्क है, ये रिप्रेजेंट करता है फाइव हंड्रेड्स को। और आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहाँ पर ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट वन यानी कि ये जो पार्ट है number line का, ये वन टेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है। और हमने अपने वन टेंथ को टेन इक्वल पार्ट्स में बांटा हुआ है, यानी कि हर एक पार्ट ये वन हंड्रेड्स को रिप्रेजेंट करता है। तो फाइव हंड्रेड्स कहाँ आना चाहिए? ये हो गया वन हंड्रेड्स, ये टू हंड्रेड्स, थ्री हंड्रेड्स, फोर हंड्रेड्स और ये है हमारा फाइव हंड्रेड्स। तो ये हमारे फाइव हंड्रेड्स की पोजीशन है, इसे चेक कर लेते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक। चलिए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। Move the dot to 0.07 on the number line. हमें अपने इस ग्रीन डॉट को इस number line पे 0.07 या फिर सेवन हंड्रेड्स तक ले जाना है। और अगर हम इस number line को देखें तो यहाँ पर है ज़ीरो और यहाँ पर है ज़ीरो पॉइंट वन, यानी कि इस number line का ये वाला जो पार्ट है ये वन टेंथ या फिर ज़ीरो पॉइंट वन यूनिट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। और वन टेंथ ये बराबर होता है टेन हंड्रेड्स के ही, यानी कि इस number line का ये पार्ट ये टेन हंड्रेड्स के बराबर है। और अगर हम अपने इन टेन हंड्रेड्स को टेन इक्वल पार्ट्स में बांट देते हैं तो हर एक पार्ट यहाँ पर वन हंड्रेड्स को रिप्रेजेंट करेगा और हमें यहाँ पर जाना है सेवन हंड्रेड्स तक। तो अगर मैं अपने इस ग्रीन डॉट को यहाँ ले जाती हूँ तो हम आ चुके हैं वन हंड्रेड्स तक। अगर हम यहाँ आते हैं तो ये है टू हंड्रेड्स, ये हो गया थ्री हंड्रेड्स, ये फोर हंड्रेड्स, ये आ गए हम फाइव हंड्रेड्स पे। फाइव हंड्रेड्स ज़ीरो और ज़ीरो पॉइंट वन के ठीक बीच वाला नंबर है, लेकिन हमें तो सेवन हंड्रेड्स तक जाना है। तो ये था फाइव हंड्रेड्स, ये है सिक्स हंड्रेड्स और ये है सेवन हंड्रेड्स। तो ये वाला मार्क ये रिप्रेजेंट कर रहा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन या फिर सेवन हंड्रेड्स को। तो चलिए इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमने इसे सही कर लिया है, लेकिन मैं देखना चाहती हूँ कि यहाँ पर आखिर हिंट क्या दे रखा है।
तो पहला हिंट है the number line is divided into ten equal pieces between zero and zero point one. तो ये जो number line है 0 से 0.1 के बीच वाली, इसे हमने 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। इनका दूसरा हिंट देखते हैं। दूसरा हिंट है each tick mark represents a length of 0.01 और 100। तो यहाँ इस number line पर हर एक पीस ये रिप्रेजेंट करता है 0.01 या फिर 100 को, जैसा कि हमने पहले सोचा था। और यहाँ पर हमें दे रखा है, मैं इस चीज़ को थोड़ा सा इधर ले आती हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये number line फिर से बनाई है इन्होंने और ये बताया है कि हर एक मार्क यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। चलिए आगे दूसरा हिंट लेते हैं। Starting at zero we move a length of zero point zero one seven times to get to zero point zero seven. तो अगर हम 0 से चलना शुरू करें तो हर एक मार्क 0.01 के बराबर होगा। तो अगर हम ऐसे सात मार्क्स के ऊपर जाते हैं तो हम 0.07 तक पहुंच जाएंगे। और इसका आखिरी हिंट है, और ये जो आखिरी हिंट है ये तो हमारा आंसर ही होता है। ये हमें बता रहा है कि हमारा ये पॉइंट ये कहाँ आना चाहिए। मैं इस चीज़ को थोड़ा छोटा कर देती हूँ ताकि आप ये पूरा सवाल एक साथ देख सकें। यहाँ पर तो ये हमारा पूरा सवाल आ गया यहाँ पे, और आप देख सकते हैं कि जैसे कि हमने यहाँ पर 0.07 पे अपने पॉइंट को रखा था, यहाँ इस हिंट में भी इस पॉइंट को यहाँ पर ही रखा गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरा सवाल सॉल्व करते हैं। तो इस सवाल को मैं फिर से थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ, हमें देखने में काफ़ी आसान होगा यहाँ से। ठीक है, तो अब हमें यहाँ पर इस ग्रीन डॉट को 0.03 पे मूव करना है। तो इसे हम फिर से वैसे ही करेंगे। यहाँ पर ये जो पार्ट हमें दे रखा है number line का, ये वन टेंथ या फिर टेन हंड्रेड्स के बराबर है और हर एक मार्क यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है वन हंड्रेड्स को, और हमें इस ग्रीन पॉइंट को 0.03 या फिर थ्री हंड्रेड्स पे मूव करना है। तो चलिए करते हैं। ये है वन हंड्रेड्स, ये है टू हंड्रेड्स और ये है हमारा थ्री हंड्रेड्स। इसे चेक कर लेते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही। अगला सवाल, यहाँ पर हमसे कहा जा रहा है move the dot to 0.08 on the number line. तो हमें इस ग्रीन डॉट को 0.08 या फिर एट हंड्रेड्स तक मूव करना है। और हम पिछले सवालों में देख चुके हैं कि यहाँ पे हर एक मार्क ये वन हंड्रेड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम चलिए इसे मूव करना शुरू करते हैं। ये है one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred और ये आ गया हमारा एट हंड्रेड। तो चलिए इसे भी चेक कर लेते हैं। हाँ, ये भी ठीक है।